हेलो फ्रेंट स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है विकास त्रीवन टैक तो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल फोन में कंप्यूटर कैसे चला सकते हैं मतलब आपके जैसे कंप्यूटर मे कैसे दिखाई देगी तो इस वीडियो को पूरा लास्त तक जरूर देखिएगा वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यूँ है तो इसे प्लीज सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बैल को भी ओन कर लें थाकि आपको मेरे आने वाली नही न पॉन की स्क्रीन के उपर जैसा कि आप देख सकते हैं तो फ्रेंट्स मोबाइल के अंदर कंप्यूटर चलाने के लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर के अंदर जाना है और यहां पे एक एप्लिकेशन अपने फॉन के अंदर इंस्टोल करनी है जिसका नाम है कंप्यूट लॉंचर यह आ गया इस पे सर्च पे क्लिक कर देना है और यह सबसे उपर आ जाएगी इसको आपको अपने फॉन के अंदर इंस्टोल कर लेना है तो आप देख सकते हैं यह डाउनलोड हो चुकी है और अब यह इंस्टोल होनी शुरू हो रही है तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आप जैसे कम्प्यूटर में आपको दिखाई देता है वैसे स्क्रीन बन चुकी है जैसे दिस PC फीम जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे एलो करेंगे यहाँ पर आपको आपके device का नाम डालना है मैं अभी नहीं डाल रहा मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर कैसे कैसे करना है यह देखिए यहाँ पर जैसे आपने my computer पर click करा था तो यहाँ पर local disk C दिखा रहा है आपकी इसमें memory card नहीं है तो अभी इसलिए दूसरी disk नहीं दिखा रहा ठीक है बाकी सारी चीज़ें यहाँ से आपको दिखायत दे जाएंगी यहाँ पर downloads, pictures, videos यह सारे हैं यहाँ से आप back आ जाएंगे उपर left में click करके यहाँ cancel कर सकते हैं इस तरीके से recycle bin बिन आ गया यह WhatsApp का folder है और नीचे यहाँ पर left में आपको य यहाँ पर दिख रहा है इसके उपर click करेंगे इसमें blur का option है इसे no कर लेंगे अभी ठीक है यह आप देख सकते हैं इसी तरीके से खुलती है आपकी सारी applications तो इसमें अभी इसी तरीके से खुली है आप देख सकते हैं यहाँ से आप कोई भी application open कर सकते हैं जैसे Chrome open करना चाह तो यहां पर आप सर्च कर सकते हैं जैसे यूट्यूब ठीक है यूट्यूब पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने YouTube खुल जाएगी जैसे चलती थी वैसी चलेंगी तो इस तरीके से आप मोबाइल के अंदर computer चला सकते हैं, जैसे आपको computer में दिखाई देता है, वैसे आपको mobile पे भी दिखाई दे रहा है, तो friends उमीद करता हूँ, आपको इन वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी, इस वीडियो से related कोई भी query हो, तो आप मुझे नीचे comment section में comment करके पूछ सकते हैं, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंदाई होतों से like जरूर करें, और ज़्याद से ज़्यादा share करें, thank you